आज एक और खास विश्यपर वीडियो ले करके आपके बीच में आये हैं, जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ करजे से बाहर निकलने के 20 तरीकों के बारे में, असल में हमारा इस टॉपिक पर एक ट्रेनिंग हुआ करता थ एक साथ ही ने अभी कमेंट में लिखा मैंने मंदी के दौर में आये कैसे बड़े विश्यपर वीडियो बनाया था, तो उन्होंने कहा कि सर मैं करजे में फस गया हूँ, मैं करजे से बाहर निकलना चाहता हूँ, कई साथ हो के फोन भी आये, उन्होंने भी यही सवाल किया, कि सर एक्चुल में समस्य यह है कि इस लॉगडाउं की वज़ा से, पैसा ना दे पाने की वज़ा से मुझ पर करजा चड़ गया है, और मैं करजे से बाहर कैसे निकलू, मैं करजे से बाहर निकलना सीखना चाहता हूँ, जानना चाहता हूँ, दोस्तों जैसे मैंने टाइट अब ही पहले एक हजार रों के लिए केवल दो हजार रोपे इसकी फीस रखे गए, वो दो हजार रोपे में भी यह ट्रेनिंग ले सकते हैं, और उसमें बहुत सारी तरीके सीख सकते हैं, लेकिन कई साथी ने का कि सर मैं आर्थी की सिथी मेरी ठीक नहीं है, मैं अभी बहु कुछ नियम आपको दे देता हूँ, जो आपको मदद करेंगे करजे से बाहर निकलने में, इसके अलावा भी बहुत सारे नियम हैं, जो आप ट्रेनिंग में ले सकते हैं, और जैसे मैं हमेशा कोशिश करता हूँ, कि हर वीडियो में कुछ नो सिखाया जाए, कोई यह ना कह लोग तो कहते हैं, मुझ पर करजा इसलिए चणा, क्यूंकि मैंने कहीं किताब में पढ़ लिया था, कि हर अमीर आदमी पर करजा होता है, और जितना बड़ा करजा, उतना बड़ा आदमी, अब बात तो यह सही है, लोजिकल यह बात सही है, यह बात पूरी तरह 100% सही है, क कि हर अमीर आदमी पर करजा होता है, और जितना बड़ा करजा, उतना बड़ा आदमी यह भी बात सही है, यदि मालीजी आप में से किसी ओपर 10 क्रोड का करजा है, तो definitely उस पर लोग 10 क्रोड का दाव खेल सकते हैं, तभी तो 10 क्रोड करजा है, अच्छा कोई दूसरा कहता ह उस अच्छे करजे, बुरे करजे, जादातर अमीर लोग जो समझदार होते हैं, उन पर अच्छा करजा होता है, और जो बेवकुफ होते हैं, वो बुरा करजा लेकर बैठे होते हैं, अब समझे हैं कि हमारे उपर जो करजा है, हमें पता हैं वो अच्छा है या बुरा है, तो अब हम उससे निकले ना निकले, अगर अच्छा है तो नहीं निकलना चाहिए, लेकिन अगर कर्जा बुरा है तो निकलना चाहिए, अब कैसे पता चले कोई कर्जा अच्छा है या बुरा है, इसके बहुत सारे पेरामीटर्स होते हैं, बहुत सारी चीजे होती हैं, लेकि हमारी जेब में कुछ पैसा आ रहा होता है वो अच्छा करजा होता है यानि कि कहीं पर हमें करजे से भी कमाई हो रही है तो अच्छा करजा होगा और कहीं पर करजा हमारी जेब से पैसा निकाले जा रहा है नुकसान पर नुकसान के जा रहा है वो बुरा वाला करजा है और ब दल दल में फस गया अगर इंसान तो हमें क्या करना होता है दल दल में फस जाओ तो सबसे पहला नियम अपनाओ पहला नियम है हाथ पैर मारने बंद करो जी हां दल दल में जितना जादा हाथ पैर मारोगे उतना जादा अंदर धसते चले जाओगे तो दल दल का पहला नियम क् जब दल दल में फस जाओ, जहां हो वहीं रुक जाओ, यानि कोई नया प्रोजेक्ट, कोई नया प्रोडेट, कोई नई सर्वेश, कुछ भी नया करने की ज़ुरत नहीं है, पहले वहीं जहां हो थोड़े टाइम रुको, रिलैक्स करो, कूल डाउन करो, अपने मन मस्तिक्ष क कंट्रोल में लाओ, अपने नियंतरन में लाओ, और उसमें सोचने समझने की शक्ति को डवल अब करो, शान्त हो जाओ बस, क्योंकि दल दल में एक भी कदम लगाओगे, वो आपको और दल दल में धहसाएगा, और लोग करते क्या हैं, करजे की दल दल में फस जाते हैं, और उस दल दल से निकलने के लिए और जादा करजा लेते हैं, और वो दल दल बढ़ती चली जाती है, और फिर एक दिन ऐसा होता है, वो दल दल खा जाती है, वागती को. नई, नई ऐसा नहीं करना, दलडल में फस गए, पता चल गया दलडल है करजे की अब पहात पर मार नेमन, पहला काम, दुसरा काम, कोई मजबूत चीज का सहारा ढूंडो अब कोई मजबूत वेक्ती हो सकता है, कोई आपकी एसेट हो सकती है, कोई ऐसे लोग हो सकते है जो आपकी मदद करने को तैयार हो और उस मजबूत चीज़ के सहारे के साथ तीसरा स्टेप अपनाना है आहिस्ता आहिस्ता अपने आपको दल्दल से बाहर निकालो जैसे दल्दल में फस गे कोई बेल मिली, कोई पेड मिली तो पकड़ लोस को सहारा ले लिया, अब आहिस्ता आहिस्ता बाहर निकालो आहिस्ता आहिस्ता क्यों निकालना भाई अगर जटके से निकालो गए हो सकता है कुसी को बोलो खीज दे टांगे टूट जाएंगे आहिस्ता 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 जाँ हो सकता है, साल पर में निकल जाए, लेकिन अपने माइंड को mentally prepare हो जाओ, कि दलदल में फसने में समय लगा है, तो दलदल से निकलने में भी समय लगेगा, अब क्या करना है, मजबूत चीज का सहरा लेना है, तो मजबूत चीज देखो, जब सपोर्ट मिल जाए, तो आहिस्ता, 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 उस्सपोर्ट के इस्तमाल से अपने आपको बाहर निकलना शुर्प करो, लेकिन समय लगेगा, patience रखना है, mentally अपने आपको control में रखना है, अपने मन मस्तिश को नियंतरन में रखना है, और फिर नए, नए मार्ग खोजने हैं, और यह बास सही है, कि करजे से निकलना अगर है हमें, तो हमें कुछ नए रास्ते खोजने पढ़ेंगे, वो नहीं हो सकता, कि जिन रास्तों पर चल रहे हो, उन्हीं रास्तों से काम हो जाए, अगर हो सकता होता, तो अब तक हो गया होता बाई, तो क्या करना है?' हमने तरीकें बदलने हैं कैसे उससे बाहर निकलना है तो मुझसे बात कर सकते हो दो चार पांच मैंट फ्री में बात कर लो कोई दिक्कत नहीं है और टेंशन मत लेना जब जीन में लगे कि बिल्कुल सब कुछ खतम हो गया कोई संभावना नहीं है कोई मदद नहीं कर रहा है याद कर लेना एक वैक्ती खड़ा मिलेगा तुम्हारी मदद के लिए और free of cost खड़ा मिलेगा 2-4-5 मेंट कोई चार्ज नहीं 10 मेंट बात करो क्या फरक पड़ता है तुम्हारी problem solve होनी चाहिए लेकिन हाँ अगर वाकई seriously करजा जादा चड़के है amount जादा है कोई रास्ते नजर नहीं आ रहे है तो मैं आपको recommend करूँगा कि आप ये training ले ले करजे से बाहर निकलने के 20 तरीके और मैंने जैसे बताया अभी training की fees वैसे तो 5000 होती है अभी 2000 रुपे में मिल रही है offer है ले लो पहले 1000 लोगों के लिए और उसको training को अटेंड करने बाद कोई doubt हो तो 45 मिटा समय लो जब लाग 2,5,5,10 लाग का करजा करी लिया तो 2,4,5,000 रुपे का करजा और ले लो और ये अच्छा माला होगा कई लोग कहते हैं मेरे पास training के लिए करजे पैसे नहीं है मेरे पास counselling के लिए पैसे लिए मैं कहते हूं यहां करजा ले लो क्योंकि अच्छा है अगर कोई एक idea भी मिल गया तो हो सकता है तुमारा जो पैसा अभी तक गया है वो सारा वापस आ जाए आ सकता है आ सकता है अगर खुद पर भरोसा है तो और सबसे पहला विश्वास खुद पर करो कि तुम्हे उस परंपिता परमात्मा उस खुदा भगवान वाय गुरु अल्ला उसने तुमें सफल होने के लिए इस धर्टी पर भेजा है वो चाहता है कि तुम सफल हो जाओ और दूसरा फ्रोसा इस इंसान पर करो कि ये इंसान कुछ दे सकता है वादा करता हूँ कुछ दो कि जाओंगा और मैं भी यही हूँ आप भी यही है अगर नहीं मदद हो तो बताना कि मेरे को मदद नहीं मिली है मैं refund कर दूँगा, यार amount, पैसा important नहीं है, वेक्ती important है, वेक्ती important है, यदि वाकई मेरी कोई चीज आपके काम आ सकती है, तो ये मेरे लिए बहुत गर्व की बात होगी, कि मैं आपको उससे बाहर निकाल पाया, उस मुश्किल दोर से बाहर निकाल पाया, तो जब मुश्किल समय आता न, मैंने भी देखा अपने जीव, उनमें मुश्किल दोर, मुश्किल दोर में कोई, कोई मदद नहीं करता है, सब हाथ खीच लेते हैं, आज, आज मेरे आसपास लोग हैं, चका चौंध है, गाडिया है, इजजत है, शौरत है, मान सम्मान है, सब जुड़ना चाह होगा, आपकों के मदद चाहिए तो बताइएगा, और जिन लोगों ने, जिन कुछ की ने चुने लोगों ने उस समय साथ दिया, आज भी वो लोग साथ हैं, तो मेरी वो सफलता सबसे पहले उनके लिए है, क्योंकि जिन्होंने मेरा साथ दिया है, और आगे भी, आगे जो लोग संगर्श में साथ देंगे, डेफिनिटली सफलता उन्हीं के लिए तो होगी, बट खुद पर दाव खेलने के आदर डालो, दुनिया का कोई इंसान तुम्हें तब तक सफलता नहीं दिला सकता, जब तक तुम खुद खुद पर विश्वास ना करो, पहला भरोसा होगे, फिर भी कोई डाउट है, दो, चार, पांच में कोई बात करने जैसे मैंने कहा, आप फ्री ऑफकॉस बात करो मुझसे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाओंगे, आपको फोन नमबर मिल जाएंगे, मेरी टीम का नमबर मिल जाएंगे, वो डारेट मुझसे करेंट कर बात करेंगे, आपके उज्वल भविश्य के लिए हार देख शुब कामना है, जै हिन जै भारत!